हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। बच्चों, आज मैं आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आई हूँ जो आपके 2024 में जितने भी बच्चे बोर्ड एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके लिए बहुत बहुत ज़्यादा बेनिफिट देने वाला है। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे how to score 95 plus in your English examination. अगर आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो, टेंथ के स्टूडेंट हो, English आपका एक कंपलसरी सब्जेक्ट होता है। आप किसी भी स्ट्रीम के हों, मैथ्स के हों, बायो के हों, कॉमर्स के हों, आर्ट्स के हों, English आपका कंपलसरी सब्जेक्ट होता है। तो जितने भी बच्चे हैं उन सभी लोगों के लिए English का ये वाला जो आज का सेशन है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको इसमें ये बताऊंगी कि आपका जो सिलेबस है उसमें क्या-क्या है, कौन-कौन सी चीज़ें हैं, वो कितने मार्क्स की आती हैं और आपको तैयारी कैसे करनी है। बच्चों, जहाँ तक कि आप समझ रहे होंगे, आपका जो अक्टूबर का महीना है वो एंड हो चुका है, अब आ गया है आपका नवंबर। नवंबर से आपके पास कितनी तक की टाइमिंग है, तो जनवरी तक की टाइमिंग टाइमिंग है बच्चों, ठीक है। नवंबर से जनवरी टोटल देखा जाए तो 90 डेज़ का एक आपके पास टाइम है जो कि अब धीरे-धीरे बीत जाएगा। आज नवंबर का महीना जो है वो स्टार्ट हो चुका है। अब आपको एक दम मन से लग जाना चाहिए पढ़ाई करने में। इधर उधर ज़्यादा फालतू चीज़ों में टाइम वेस्ट करने से अच्छा अब आपको क्या करना है, बस अब पढ़ाई करते हुए चलना है, ठीक है बच्चों। तो आज की इस वीडियो में मैं सबसे पहले आपको ये बताऊंगी कि हाउ टू प्रिपेयर English, ठीक। तो हाउ टू प्रिपेयर English के लिए सबसे पहले ये जानिए बच्चे आप कि सिलेबस क्या है, क्योंकि अगर ऐसे देख करके चलें तो English क्या है आपका, English एक लैंग्वेज है। ऐसा तो नहीं है कि ये कोई ऐसा सब्जेक्ट है जो सिर्फ सिलेबस पे है। ऐसे English पढ़ने जाए तो English तो बहुत कुछ है, लेकिन आपका जो मेन जो कोर्स है उसमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं वो आपको ज़रूर से ज़रूर पता होनी चाहिए, ठीक है। अब जैसे आपके कोर्स में कितनी चीज़ें हैं और कौन-कौन से नंबर में डिवाइड हैं, उसी हिसाब से आपको तैयारी करनी है। जिस चीज़ पे ज़्यादा नंबर है उनको सबसे पहले प्रिपेयर करना है, ज़्यादा फोकस करना है, और जो कम मार्क्स वाले हैं ऐसा नहीं उनको छोड़ देना, उनको भी आपको साथ में पढ़ते हुए चलना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सेक्शन जो है बच्चों आपका पेपर में, पेपर के हिसाब से मैं बता रही हूँ, ठीक है। सेक्शन ए आता है। सेक्शन ए में क्या होता है बच्चों, आपका रीडिंग वाला सेशन होता है, मतलब कि उसमें अनसीन पैसेज दे दिया जाता है जो कि पूरे पंद्रह नंबर का होता है बच्चों। समझ में आ रहा है, पंद्रह नंबर बहुत ज़्यादा मार्क्स होते हैं पंद्रह नंबर के, और ये आपके लिए बेहद इम्पॉर्टेंट है कि पंद्रह मार्क्स जो हैं वो आपको मिले, ठीक, ज़रूर से ज़रूर मिले। अगला क्या होता है बच्चों, सेक्शन ए में जो अनसीन पैसेज होता है पहले वो जान लेते हैं कि होता क्या है उसमें। अनसीन पैसेज जितने भी होते हैं उसमें आपको बेसिकली एक कोई भी पैराग्राफ दे दिया जाएगा और उसके क्वेश्चन आंसर आपको, मतलब क्वेश्चन होंगे उसके आंसर आपको उसी में से छांट के लिखने होंगे। सेक्शन बी क्या होता है बच्चों आपको, तो सेक्शन बी जो होता है वो आपका राइटिंग का होता है, जिसमें आपको आर्टिकल और लेटर लिखना होता है। आर्टिकल कोई भी एक टॉपिक दे दिया जाएगा, उस पर अस्सी वर्ड का लिखना रहता है और टेन मार्क्स का रहता है। और जो लेटर होता है वो भी टेन मार्क्स का ही रहता है, ठीक। दोनों ऑप्शनल में करके आता है, मतलब कि दो तीन ऑप्शन दिए रहते हैं, उनमें से किसी एक को करना रहता है। अगला बच्चों आपका होता है सेक्शन सी, जो कि ग्रामर पोर्शन होता है। इसमें दस एमसीक्यू होते हैं, एक एमसीक्यू दो मार्क्स का होता है, यानी टोटल ट्वेंटी नंबर का होता है। और फिर आपका ट्रांसलेशन वाला पार्ट आता है। ट्रांसलेशन होता है वो बच्चों आपका हिंदी टू English होता है, ठीक है। बस एक ही टाइप का ट्रांसलेशन आएगा, Hindi to English, English to Hindi नहीं आता। और ये ट्रांसलेशन कितने मार्क्स का होता है, तो आपको दिख रहा होगा ये ट्रांसलेशन टोटल बच्चों आपका पाँच मार्क्स का होता है। तो यहाँ तक की चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई है। अब बढ़ते हैं आगे। यहाँ बच्चों अगर आपने ध्यान से देखा तो सेक्शन ए पंद्रह नंबर का, सेक्शन बी आपका बीस नंबर का और सेक्शन सी यानी कि ग्रामर आपका पच्चीस नंबर का। टोटल यहाँ तक देखा जाए तो ये आपका ये आपका हो गया बच्चों, एक तरीके से समझ आइए आपका पचास दस साठ नंबर का पेपर आपका यहीं पे ख़त्म हो गया, ठीक। क्योंकि पंद्रह नंबर का तो अकेले आपका अनसीन पैसेज ही आ गया, फिर दस दस नंबर यहाँ पे और पच्चीस नंबर यहाँ पे, पेपर कहाँ तक कंप्लीट हो चुका, साठ, मतलब साठ नंबर खत्म हो चुका। और यहाँ तक जो भी ग्रामर वाला पोर्शन था, रीडिंग राइटिंग था, ये सब खत्म हो चुका। अब जो अगला सेक्शन होगा बच्चों वो लिटरेचर पे डिपेंडेंट होगा, ठीक है। लिटरेचर वाला सेक्शन डी कहलाता है और उस डी पे बढ़ने से पहले ये सब एक बार आप अच्छे से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब बढ़ते हैं बच्चों सेक्शन नंबर डी पे, ठीक है। अब देखिए आपकी स्क्रीन पे क्या दिख रहा होगा, सेक्शन नंबर डी दिख रहा होगा बच्चों। सेक्शन डी कितने नंबर का है, तो सेक्शन डी आपका चालीस नंबर का है। जो प्रोज होता है, प्रोज में देखिए दो शॉर्ट क्वेश्चन एंड आंसर होंगे। क्यू एंड ए का मतलब क्वेश्चन एंड आंसर, मतलब क्वेश्चन दिए होंगे उसका आपको आंसर लिखना रहेगा। दो शॉर्ट होंगे, एक क्वेश्चन एक चार मार्क्स का होगा, टोटल आठ नंबर हो गए। फिर एक लॉन्ग क्वेश्चन होगा, वो टोटल सात नंबर का होगा बच्चों। फिर Poetry में देखिए आपको क्या होता है, तो Poetry जो है आपका, Poetry में बच्चों आपका जानते हैं पोयम वाला भाग होता है वो, ठीक। तो उसमें सबसे पहले तो ये भी दे सकता है कि कोई एक पोयम दे देगा और उस पोयम का बोलेगा, पोयम में भी एक नहीं देता है वो दो देता है, ऑप्शनल ही रहता है कि उस पे पैराग्राफ पे कुछ एमसीक्यूज होते हैं उनका आंसर देना होता है। तो उसके लिए आपको क्या पोयम का समरी अच्छे से पता होना चाहिए ताकि आप क्वेश्चन का आंसर कर सको। दूसरा क्या बच्चों आता है, फिक्स रहता है सेंट्रल आइडिया, चार नंबर का ये आता है, फिक्स रहता है, तीन सेंट्रल आइडिया दिए रहते हैं, तीनों में से किसी एक को करना रहता है। मतलब प्रोज और Poetry यहाँ पे खत्म हो चुका है। अब अगला भाग कौन सा होता है बच्चों, तो अगला भाग आपका होता है सप्लीमेंट्री का। तो उस पे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ एक बहुत ही जानदार टॉप फिफ्टी स्टूडेंट बैच के बारे में। बच्चों, मैथ्स में जो बच्चे बहुत वीक हैं या जिनका अभी तक कुछ भी प्रिपेयर नहीं हुआ है, वो इस इस बैच को ज़रूर ज्वाइन करिए। इस बैच में आपको इतने सारे बेनिफिट्स मिलेंगे और आपको अगर बेनिफिट्स जानने, समझने, इस बैच के बारे में पूरी जानकारी लेनी है तो इस नंबर पर जल्द से जल्द संपर्क करिए। हमारी टीम आपको कंप्लीट तरीके से बता देगी कि कैसे क्या करना है। ठीक है बच्चों, अब चलिए बढ़ते हैं मेन आगे हमारे English वाले भाग। देखिए बच्चों, जो आखिरी पार्ट होता है वो आपका पार्ट होता है सप्लीमेंट्री का। ठीक है, सप्लीमेंट्री से आपका टोटल आठ सात एक पंद्रह नंबर का होता है। ठीक है, ये पंद्रह नंबर का होता है जिसमें से आठ नंबर का आपका दो क्वेश्चन दे देगा, शॉर्ट क्वेश्चन होता है, चार चार नंबर के रहते हैं, दो करना रहता है, फिर एक लॉन्ग वाला रहता है वो सात नंबर का रहता है। मतलब ये भी किसको फॉलो कर रहा है, ये भी prose वाले को ही फॉलो करता है। तो यहाँ तक देखें तो चालीस नंबर आपका literature से ख़त्म हो जाता है और साठ नंबर हमने पहले ही काउंट कर लिया था। ये टोटल मार्क्स हो गए हैं सौ मार्क्स। सौ मार्क्स का बच्चों आपका पेपर होता है और जो English है वो एक नॉन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, तो ट्वेल्थ में आपका टोटल टोटल सौ मार्क्स का पेपर ही होगा। लेकिन जो टेंथ वाले बच्चे होते हैं उनका अलग सिस्टम होता है, ठीक, उनमें जो तीस मार्क्स होता है वो उनके वही प्रैक्टिकल असाइनमेंट इन सबसे होता है और उनका सत्तर नंबर का पेपर होता है जिसमें बीस नंबर का एमसीक्यू ही हो जाता है। तो वो टेंथ वालों के लिए ये वीडियो नहीं है, ये वीडियो मैंने ट्वेल्थ वालों के लिए बनाई हुई है। टेंथ वाले बोलेंगे तो मैं उनके लिए भी बना दूंगी। ठीक है बच्चों, चलिए अब यहाँ तक आपको सिलेबस पता चल गया। सिलेबस पता चलने से आपको ये पता चल गया कि कहाँ से कितने मार्क्स का एग्जैक्टली पूछ रहा है। अब आप उसी हिसाब से अपनी तैयारी का रणनीति बनाएंगे। ठीक है बच्चों, प्लानिंग की जाती है तो प्लानिंग करने से पहले क्या जानना जरूरी है कि जो सामने अपोनेंट है, जो आपका, जिससे आपको लड़ाई करनी है, जिसके सामने आपको जंग जीतना है, उसमें कितनी ताकत है, वो कितना ताकतवर है। बिना उसकी ताकत का अंदाज़ा लगाए आप किसी भी चीज़ की प्लानिंग नहीं कर सकते हैं और अगर करेंगे तो फिर उसमें आप फेल हो जाएंगे या बहुत ही मुश्किल होगी उसको पास करने में। क्योंकि देखिए, जब तक आप सामने वाले की रणनीति नहीं जानते हैं, उसकी प्लानिंग नहीं जानते हैं, आपको ये नहीं पता होगा कि आपको कितनी ताकत के साथ लड़ाई करनी है। तो यहाँ किसी भी सब्जेक्ट की अगर बात करें तो अगर आपको सब्जेक्ट का महारत हासिल करना है और सब्जेक्ट में टॉप करना है या टॉपर बनना है, तो बच्चों सबसे पहले तो आप सिलेबस ही देखा करिए, सिलेबस के हिसाब से तैयारी करिए। ठीक, ऐसा नहीं है जो एग्ज़ाम में टॉपर बनता है वो वो क्या करता होगा, बहुत ज़्यादा पढ़ता होगा, उससे भी अच्छे अच्छे पढ़ने वाले बच्चे रहते हैं, लेकिन वो क्यों नहीं टॉप करते हैं? क्योंकि जो टॉपर होता है वो एग्ज़ाम के अप्रोच से पढ़ता है। अपना ज्ञान बढ़ाना वो चलिए अगर अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप पढ़िए, लेकिन अगर आपको नंबर गेन करना है तो कुछ स्मार्ट स्ट्रैटेजी फॉलो करनी होती है। ठीक बच्चों, तो सिलेबस रीडिंग करना बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे आपने English का ख़त्म कर लिया, अब अगर आपने सिलेबस रीडिंग ख़त्म कर लिया तो आप सिलेबस भी ख़त्म कर लेंगे। चलिए मैं आपको बताती हूँ कुछ प्लानिंग्स जो आपको करनी चाहिए।
ठीक बच्चों, सबसे पहली बात, पोयम में Poetry आपका जो आ रहा है, ठीक, उसका सेंट्रल आइडिया आता है। तो सेंट्रल आइडिया स्टार्टिंग के जो तीन सेंट्रल आइडिया है उनको आप रट लीजिए। जैसे माय मदर एट 66 है और एक आपका है, अ, रोड साइड स्टैंड है, मतलब जो तीन आपको कहीं समझ में आ रहा है, ज-, आंट जेनिफर्स टाइगर्स है, जो आपको तीन अच्छे से आ रहा है, तीन अच्छे समझ में आ रहा है, वो तीन आप रट लीजिए। क्यों? क्योंकि देखो बच्चों, ऑप्शन तीन देगा, आपके कोर्स में कितना है, पाँच है, तो अगर कोई दो आप नहीं याद करते और वो दो अगर मान लीजिए इतना बैड लक है कि वो दोनों भी आ गया, तो आप उन दोनों को छोड़ के तीसरा वाला अटेम्प्ट कर लोगे। तो ट्वेल्थ के बच्चों आपको क्या करना है, आपको बस तीन पोएम के सेंट्रल आइडिया याद करने हैं, पूरे सिलेबस के तीन पोएम के सेंट्रल आइडिया, फिर उसमें आपको जिसका सही लगे उसका याद करिए। ठीक, अब आगे बढ़ते सेंट्रल आइडिया तो चलिए आदमी समराइज अगर रहेगा मेमोरी में तो आदमी लिख सकता है। मेन आपको जो राइटर नेम है वो तीन लोगों का एकदम अच्छे से याद होना चाहिए और सेंट्रल आइडिया उसी का लिखेगा जिसका राइटर नेम आपको पता हो। फिर बच्चों क्या है कि Poetry और prose के चैप्टर नेम और राइटर नेम के साथ लर्न करना है। देखिए Poetry के लिए मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि सेंट्रल आइडिया लिखने को आएगा तो बिना राइटर के नाम के आप नहीं लिख सकते। और prose और Poetry में क्या होता है कि आपको जब तक ये नहीं पता रहेगा कि कौन से चैप्टर से कौन से राइटर का है तो उसमें पैराग्राफ देता है वो एग्जामिनर, ठीक। तो आपको एक आइडिया तो होना चाहिए किस चैप्टर से आ रहा है, इसीलिए मैंने कहा है कि ये चीज़ थोड़ा आपको ध्यान रखना है। अगली बात देखिए letter writing में, तो लेटर देखिए, लेटर के लिए आपको बेसिकली उसका फॉर्मेट पता होना चाहिए। लेटर पे मैंने एक सोफिस्टिकेटेड वीडियो बनाई हुई है, आप इस वीडियो के बाद लेटर वाला ढूंढिएगा, मेरे चैनल पे मिलेगा प्लेलिस्ट पे, उस लेटर को जा करके देखिएगा आपको कैसे कहाँ पे सेंडर का नाम लिखना है, रिसीवर का नाम कैसे होगा, सैल्यूटेशन कहाँ करना है, सब्जेक्ट कैसा लिखना है, ये सब कुछ बच्चों आपको पता होना चाहिए। लेटर लिखना बहुत बड़ी बात नहीं होती है, ठीक, क्योंकि कंटेंट क्या करना है वो आपको बताएगा ही। वो आपको बताएगा कि इलेक्ट्रिसिटी में पावर कट हो रहा है, आपको उस पर लिखना है, वो आपको बताएगा कि आपको फीस कंसेशन के लिए लिखना है, वो आपको बताएगा चीज़, लेकिन लिखना किस तरीके से, उसका जो फॉर्मेट क्या होता है बच्चे, ये इंपॉर्टेंट होता है। तो लेटर का जो फॉर्मेट होता है बच्चों आप लोग गलत कर देते हो, उससे आपको नंबर नहीं मिलते हैं, तो ये चीज़ आपको नहीं करना है, ठीक। अब क्या Grammar को लेकर के क्या इंपॉर्टेंट बात है कि रोज़ Grammar के छोटे-छोटे पोर्शन को ख़त्म करना, मतलब Grammar कितने मार्क्स का आ रहा है, तो Grammar आपका आ रहा है 25 मार्क्स का, ठीक। तो आप क्या करिए कि रोज़ उसका एक कोई पार्ट उठा लीजिए। मान लीजिए आपने वॉइस स्टार्ट किया तो वॉइस को आप दीजिए, एक हफ्ता दीजिए, 10 दिन दीजिए, फिर ऐसे ख़त्म करिए। एक एक घंटा भी आप रोज़ देंगे तो वो एग्ज़ाम तक एकदम ख़त्म हो जाएगा, ठीक बच्चों। तो Grammar को छोड़ना नहीं है, Grammar को साथ लिए चलना। वॉइस है, नरेशन है, सेंटेंस चेंज है, ठीक है। फिर आपका ये इडियम्स एंड फ्रेजेस होते हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन होता है, इतनी सारी चीज़ें आपकी Grammar में हैं।
फिर देखिए लॉन्ग आंसर लिखने की प्रैक्टिस भी करना है, क्योंकि लॉन्ग आंसर आपने सप्लीमेंट्री में भी देखा, प्रोज में भी देखा, फिर आप वो सब जो चीज़ें करेंगे, आर्टिकल वगैरह लिखेंगे, तो लिखने की जब प्रैक्टिस रहेगी तो आपको सेंटेंस मेकिंग की प्रैक्टिस रहेगी, तो उससे आप क्या करेंगे, लॉन्ग जो भी लिखने वाला रहेगा आप लिख लेंगे। ठीक है बच्चों, अब देखिए जो भी prose poetry या सप्लीमेंट्री वाला चैप्टर है वो चैप्टर पूरा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, उसका जो समरी आप कहीं से अगर पा जाएं, समरी आपको मेरे भी चैनल पे मिलेगा, मैं धीरे धीरे एक एक चैप्टर के समरी करूँगी अपलोड। लेकिन आप लोग क्या करिए ना, कमेंट्स में मुझे बता दीजिए कि मैं क्या करूँ, एक एक चैप्टर के समरी अपलोड करूँ या ना करूँ, क्योंकि मुझे भी पता चलना चाहिए कि आप लोगों की प्रॉब्लम कहाँ पे है, आप लोगों को किस चीज़ की ज़रूरत है। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं ज़रूर बनाऊंगी चैप्टर वाइज समरी, तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि हाँ मैम आप बनाइए या हाँ मैम आप चैप्टर वाइज बनाइए, और अगर आपको और कुछ भी जानना होगा तो वो भी बताइएगा। ठीक, अब बढ़ते हैं आगे। वीक में इंपॉर्टेंट आर्टिकल में से, हाँ आप क्या करिए, जैसे हफ्ते में क्या होता है, चार वीकेंड पड़ता है ना, वीकेंड मतलब छुट्टी वाला दिन, संडे हो गया, ठीक, चार तो पड़ता ही है, तो एक संडे हर महीने का जो होता नहीं, एक वीकेंड होता है, मतलब कि हर एक संडे को आप एक आर्टिकल राइटिंग प्रैक्टिस करिए और हफ्ते भर उसी को मेमोराइज करिए। ऐसा कोई आर्टिकल ही नहीं होगा जो बाहर से आ जाए। ठीक, अब चलिए आगे लास्ट चीज़ क्या है कि स्पेलिंग और जो होता नहीं है राइटिंग प्रैक्टिस, रिटन प्रैक्टिस में स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होना चाहिए। आप जो भी चीज़ें याद कर रहे हो बच्चों, पढ़ रहे हो, उसको मतलब पक्का करते चलिए। ये नहीं कि आपको चीज़ें याद तो हैं मुंह से, लेकिन आप उसको लिखना नहीं जान रहे हो। तो देखिए English क्या होता है, English एक लैंग्वेज है, यहाँ पे प्रोनाउंसिएशन हम लोग कुछ अलग तरीके से करते हैं, लेकिन स्पेलिंग कभी-कभी कुछ अलग बनती है। ठीक, तो आपको स्पेलिंग पता होनी चाहिए। तो उसी चीज़ के लिए आप क्या करिए, लिखने की भी प्रैक्टिस करिए। English खास तौर पे अगर आप English पढ़ रहे हैं तो जो डिफ़िकल्ट वर्ड होते हैं उसको एक साइड कॉपी में लिखिए। ऐसा करने से या ये सारी बातों को फॉलो करने से आप ईज़िली अपने जो एग्ज़ाम आने वाले हैं 2024 में, उसमें 95 प्लस Score करेंगे English में। ठीक है बच्चों, तो आज ही शुरू करिए, ये सब आपको आज से ही करना है। और हाँ, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि मैं चैप्टर वाइज समरी लाऊं या नहीं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.